नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gyan Masterji YouTube channel में। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपने किसी भी फ्रेंड को WhatsApp sticker Send करना चाहते हैं, जैसा कि आप इधर की साइड में देख रहे होंगे। दोस्तों होता क्या है, हम WhatsApp के जो नॉर्मल इमोजी हैं, नॉर्मल स्टिकर हैं, उनको सेंड कर करके पक चुके होते हैं और हमें कुछ नया चाहिए होता है। और आपके जो फ्रेंड सर्किल है, जो भी आपके रिलेटिव हैं, उनको भी कुछ नया स्टिकर सेंड करना होता है, उसमें अलग ही मज़ा आता है। तो वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। दोस्तों उसके दो तरीके होते हैं। एक तो नॉर्मल तरीका कि आप अपने WhatsApp के अंदर ही जो तीन ऑप्शन होते हैं उसमें से एक स्टिकर का ऑप्शन होता है, जैसे एक इमोजी का, दूसरा गिफ्ट का और तीसरा स्टिकर का ऑप्शन होता है, तो आप उसको Download करके नॉर्मली Send कर दीजिए। एक वो तरीका होता है। और दूसरा तरीका होता है कि आप कोई अदर एप्लीकेशन Download करके उसको आप अपने WhatsApp में Download करें और फिर इसको Send करें, क्योंकि जो अदर एप्लीकेशन आती हैं उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्यूट बेबी वाले स्टिकर होते हैं जो आप अपने फ्रेंड को या किसी को भी Send कर सकते हैं। तो दोनों तरीके मैं आपको इसमें बताने वाला हूं। दोस्तों मेरा नाम है सचिन कुमार, आप देख रहे हैं Gyan Masterji YouTube channel. अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं, मोबाइल की स्क्रीन में जाते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, WhatsApp पर स्टिकर भेजने के दो तरीके होते हैं। एक तो फ्रेंड्स, जो WhatsApp हमें खुद से स्टिकर देता है उसके लिए हमें किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, हमें WhatsApp में ही सेटिंग में जाकर कुछ स्टिकर मिल जाते हैं। दूसरा तरीका होता है दोस्तों कि आप एक एप्लीकेशन Download करें और जैसे कि आप देख रहे होंगे ये वाले जो मैंने स्टिकर कुछ सेंड किए हुए हैं ये उसी एप्लीकेशन से सेंड किए हुए हैं। अगर आप जो WhatsApp का खुद का स्टिकर होते हैं अगर उनको सेंड करते हैं तो वो ऐसे नहीं दिखते हैं, वो थोड़े अलग प्रकार के होते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये वाला स्टिकर है, तो इनको देखने में ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। जो अच्छे स्टिकर होते हैं वो अलग से एप्लीकेशन से Download किए जाते हैं। तो पहला जो तरीका है जो WhatsApp हमें खुद से देता है वो तरीका देख लेते हैं। आप किसी को भी मैसेज कर रहे हैं उसको ओपन करेंगे। जैसे कि मैंने अपना दूसरा नंबर डाल रखा है सचिन जियो, मैंने यहाँ पर कीबोर्ड ओपन कर लिया है। तो कीबोर्ड में आप इधर की साइड में देखेंगे ये वाला जो इमोजी होता है, हमें इस इमोजी में जाना होता है। देखिए इस इमोजी में जाएंगे तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कुछ इमोजी इस प्रकार से आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें तीन ऑप्शन मिलते हैं, पहला ये वाला ऑप्शन, दूसरा ये गिफ्ट का और तीसरा हमें स्टिकर का। तो अभी मैंने इमोजी के ऑप्शन पर क्लिक किया हुआ है तो अभी इमोजी आ रहा है। दूसरा मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये गिफ्ट आ गए हैं जो मैं किसी को भी सेंड कर सकता हूँ। तो तीसरा ऑप्शन होता है वो होता है स्टिकर का। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये मैंने स्टिकर को सेंड किए हुए हैं। पहले हम जो WhatsApp के खुद के जेन्युइन वाले स्टिकर होते हैं जो हम किसी को सेंड करते हैं उसको ओपन करेंगे। तो सबसे पहले हम आप इधर की साइड में देख पा रहे होंगे ये प्लस का चिन्ह आता है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे ये WhatsApp के खुद के स्टिकर हैं, ये WhatsApp के खुद के स्टिकर हैं जो हम Download कर सकते हैं। इधर की साइड में आप देख पा रहे होंगे ये जो Download करने का चिन्ह दिया हुआ है, हम यहाँ से इसको Download कर लेंगे और Download होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, 5 से 10 सेकंड का टाइम लगता है Download होने में। ये Download हो गया है। मैं माई स्टिकर पर जाऊंगा, एक आल स्टिकर वाला ऑप्शन है, एक माई स्टिकर वाला ऑप्शन है। तो माई स्टिकर पर जाऊंगा तो आप देख पा रहे होंगे ये स्टिकर यहाँ पर ऐड हो गया है जो Download हो चुका है। आप चाहें तो यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हैं।
ये जो ऑप्शन है यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छे नहीं लग रहे हैं। आप किसी को भी यहाँ से स्टिकर सेंड कर सकते हैं। अब देखिए ये जो गिफ्ट वाला ऑप्शन था इसमें हम जाएंगे, यहाँ पर ऊपर की साइड में छोटा सा लोगो बन के आ जाता है। तो जो हमने स्टिकर डाउनलोड किए थे वो यहाँ से शो हो जाएंगे। जैसे मैं सेंड करना चाहता हूँ, ये नमस्ते का स्टिकर हो गया। आप कुछ भी यहाँ से सेंड कर सकते हैं। दोस्तों ये था पहला तरीका। अब दूसरा तरीका है, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती है। उस एप्लीकेशन से WhatsApp में हमें ये डाउनलोड करने पड़ते हैं स्टिकर। तो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर लिखेंगे ऊपर sticker babies and children, तो ये आपको इसमें लिखना है। तो जैसे मैंने लिख दिया है sticker babies and children, यहाँ पर ये एप्लीकेशन आ जाएगी sticker babies and children वाली। आपको ये डाउनलोड कर लेनी है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड की हुई है इसलिए यहाँ पर ओपन करने के लिए आ रहा है, तो मैं इसको ओपन कर लूँगा। दोस्तों जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे तो ये आपके जो एंड्रॉइड सिस्टम है उसमें एप्लीकेशन आ जाएगी, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर काफ़ी सारे स्टिकर हैं। तो पहला है babies children 1, babies children 2, babies children 3 करके ऐसे काफ़ी सारे स्टिकर यहाँ पर दिए हुए हैं। तो जो पहला वाला ग्रुप है स्टिकर का वो हम यहाँ पर प्लस के चिन्ह पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। ये ऐड करने के लिए आ रहा है और दोस्तों ये ऐड हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे ये ऐड हो चुका है, यहाँ पर ग्रीन टिक आ गया है। दोस्तों ये स्टिकर अब हमें WhatsApp में ओपन हो जाएंगे। चलिए अब WhatsApp में चलते हैं। देखिए मैं WhatsApp में गया, WhatsApp में सचिन जियो मैंने अपना ओपन किया और यहाँ पर मैं जाऊँगा इमोजी में, इस वाले में, इस इमोजी में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पहले ये वाला स्टिकर आ रहा था जो हमने WhatsApp से ही डाउनलोड किया है। अब दूसरा स्टिकर ये वाला आ रहा है। अब हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार क्यूट बेबी वाले स्टिकर आ गए हैं। तो अब हम ये किसी को भी सेंड कर सकते हैं। जो भी स्टिकर आपको सेंड करना है आप उस पर एक बार क्लिक करेंगे और वो सेंड हो जाएगा।
दोस्तों ये जो मैंने आपको तरीका बताया दोनों ही जेन्युइन तरीके हैं, इसमें आपकी कोई भी प्राइवेसी लीक नहीं होती है। आप आसानी से डाउनलोड करके उसको सेंड कर सकते हैं अपने किसी भी फ्रेंड को या किसी भी अपने रिलेटिव को। तो बहुत ही अच्छा तरीका है। दोस्तों इस प्रकार की और भी बहुत सारी एंड्रॉयड ट्रिक और टेक्निकल वीडियो और अनबॉक्सिंग की वीडियो मैं इस चैनल पर लाता रहता हूं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर से मिलूंगा इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सबको धन्यवाद।